तो आप यहाँ पे एक प्रीमियम क्वालिटी का बैकपैक ढूंढ रहे थे जहाँ पे आप एवरीडे लाइफ में उसको यूज कर पाओ, चाहे वो ट्रैवलिंग कर रहे हो या फिर आप कॉलेज में ले जाना चाहते हो, चाहे एवरीडे यूज में यूज करना चाहते हो, सब कुछ काम करने वाला है। तो ये वाला जो मेरे पास बैकपैक है जो कि carrypro की तरफ से बहुत ही प्रीमियम लुकिंग यहाँ पे बैकपैक है और ये एवरीडे यूजेज के लिए बहुत ज़्यादा सुटेबल है। ट्रैवलिंग कर रहे हो या फिर आपको कुछ भी आप एसेसरीज कैरी करना है, सब कुछ ये करवा देगा। तो देखते हैं ना बॉक्स खोलते ही कि है क्या इसके अंदर, क्या ये वर्थ इट है कि आपको बाय करना चाहिए, सब कुछ जानेंगे। तो चलिए एक स्टार्ट करते हैं। मेरा नाम है सोम विश्वास, आप देख रहे हैं Fresh Updates। तो यहाँ पे एक रिक्वेस्ट है, जाकर टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करना, वहाँ पे अमेजिंग डील्स वगैरह शेयर करता हूँ। At the rate Fresh Updates मेरा हैंडल है, आपको बहुत ज्यादा पसंद आने वाला है, हंड्रेड परसेंट फ्री है, आप जाके ज्वाइन कर सकते हो। तो अभी अगर बैकपैक की पैकेजिंग की बात करें तो पैकेजिंग बहुत ज्यादा सही तरीके से आई है। यहाँ पे इसका पैकेजिंग जो है ना बिल्कुल ही जो है टेम्पर नहीं था, बहुत ही बेहतरीन जो है यहाँ पे पैकेजिंग मुझे रिसीव हुआ था। साथ ही यहाँ पे लिखा हुआ है carrypro की ब्रांडिंग। तो चलिए डब्बा को जल्दी जल्दी खोलते हैं। बैग की फर्स्ट लुक की बात करें तो ऐसा कुछ पैकेजिंग में हमें रिसीव हुआ था। अंदर के साइड में हमें कुछ लिफलेट मिलता है फ्रॉम carrypro, जो कि आप लोग यहाँ पे देख पा रहे हो। अभी बैग की अगर फर्स्ट लुक की बात करते हैं तो यहाँ पे फर्स्ट लुक में मुझे बहुत ज्यादा प्रीमियम लगा। फ्रंट साइड में मुझे carrypro की यहाँ पे ब्रांडिंग दी गई है और बीच में जो है लेदर लुक यहाँ पे प्रोवाइड किया गया है, जो कि इसको और ज्यादा प्रीमियम बनाता है। उसके बाद मैंने फर्स्ट चीज यहाँ पे नोटिस किया, यहाँ पे जो स्ट्रैप है ऊपर के साइड में वो जो एडजस्टेबल है, इसको आप लोग जो खोल सकते हो, बंद कर सकते हो। और इस स्ट्रैप की क्वालिटी और स्टिचिंग की क्वालिटी जो है ना बहुत ज्यादा सही यहाँ पे यूज किया गया है। यहाँ पे मैं अगर गौर से देखूं तो हर एक स्टिच का जो है ना स्टिचेस बहुत सही तरीके से यहाँ पे किया गया है ताकि वो छूट ना जाए और कहीं पर भी मिसिंग स्टिचेस वगैरह मुझे दिखाई नहीं दिया। रस्सी वगैरह कहीं से भी निकाला हुआ नहीं था, जो कि मुझे बहुत ज्यादा एक अच्छा पॉजिटिव पॉइंट लगा। चलिए अभी डायरेक्टली इस बैग के फीचर्स देख लेते हैं। फर्स्ट लुक में तो मुझे अच्छा लगा, बट यहाँ पे फर्स्ट चीज मैंने यहाँ पे नोटिस किया जो है रोल टॉप का फीचर। तो फर्स्ट टाइम में यहाँ पे एक रोल टॉप का फीचर मिलता है और यहाँ पे एक एडजस्टेबल स्ट्रैप है जहां से आप लोग इसको जो एडजस्ट करके ओपन अप कर सकते हो। इसका जो कैपेसिटी है, अगर आप लोग रोल टॉप को खोल देते हो तो ये डायरेक्टली थर्टी लीटर्स का बन जाता है। अगर इसको आप लोग मोड़ देते हो तो ये डायरेक्टली जो है ट्वेंटी फाइव लीटर्स की हो जाती है और बहुत ज्यादा कॉम्पैक्ट भी यहाँ पे दिखता है, आप लोग को यहाँ पे दिखाई दे रहा है, बहुत ज्यादा कॉम्पैक्ट दिख रहा है। अगर इसको आप लोग खोल देते हो ना तो ये डायरेक्टली थर्टी लीटर कैपेसिटी ये हो जाता है और बहुत सारा सामान इसके अंदर आप लोग डाल सकते हो। तो ये चीज मुझे फर्स्ट लुक में अच्छी लगी और स्ट्रैप की क्वालिटी भी यहाँ पे बहुत ज्यादा डिसेंट दी गई है, यहाँ पे छीटेगा नहीं अगर आप लोग इसको आसानी से पैक करते हो। तो फ्रंट साइड में हमें यहाँ पे दो अलग अलग कंपार्टमेंट मिल जाती है। तो यहाँ पर अगर मैं फर्स्ट कंपार्टमेंट को खोलता हूँ तो उसके अंदर हमें जो है बहुत ज्यादा स्पेस मिल जाती है, जहां पे आप लोग चाहे तो इसके अंदर कपड़े डाल सकते हो या फिर किताबें वगैरह डालना है, सब कुछ डाल सकते हो। और नीचे आप लोग को अलग चीज़ भी देखने को मिल जाती है, एक रेन कवर, जो कि आप जब रेन कंडीशन में यूज़ करना है तो आप आसानी से इसको लगा के यूज़ कर सकते हो। इसको रखते हैं अभी साइड में फिलहाल। उसके बाद उसके साइड में आप लोग को यहाँ पे नेट पॉकेट्स भी दी गई है, जहाँ पे आप लोग कुछ भी एसेसरीज वगैरह रखना है आप आसानी से यहाँ पर भी स्टोर करना है कर सकते हो। उसके बाद फ्रंट साइड में जो सेकंड चेन है इसको अगर हम लोग खोलते हैं तो यहाँ पे और एक कंपार्टमेंट आप लोग को मिल जाती है। तो फर्स्ट चीज हमें यहाँ पे एक की होल्डर मिल जाती है। कभी कभार कीज जो है गुम हो जाती है तो उसके लिए एक यहाँ पे एडजस्टेबल लॉक यहाँ पे दिया गया है, जो कि आप डायरेक्टली यहाँ पे डाल सकते हो तो कीज जो है लॉस्ट नहीं होगा।
उसके बाद आपको यहाँ पे एक फोन पाउच मिल जाता है। देन आपको यहाँ पे नेट पॉकेट एक मिल जाता है, जहाँ पे आप छोटे मोटे सामान वगैरह रखना है तो आप आसानी से रख सकते हो। देन यहाँ पे पेन होल्डर के लिए आप लोग को यहाँ पे जो है इलास्टिक स्ट्रैप दिया, पेन हो चाहे चार्जर हो, कुछ भी आप लोग को लगाना है आप लगा सकते हो। देन आप लोग को विद जिपर यहाँ पे एक नेट पॉकेट मिल जाता है, जहाँ पे आप लोग आपकी इंपॉर्टेंट सामान हो गई, कुछ छोटी मोटी चीजें हो गई, आप यहाँ पे डायरेक्टली रख सकते हो। ईयरबड्स कह लीजिए, कुछ कह लीजिए, जो आप लोग को इंस्टेंटली चाहिए। और यहाँ पे स्पेस मिल जाती है, यहाँ पे और भी आप लोग को डॉक्यूमेंट्स वगैरह रखना है, आप आसानी से यहाँ पे कैरी कर पाओगे। तो अभी हम लोग जो है ना यहाँ पे टॉप कंपार्टमेंट को देख लीजिए। टॉप कंपार्टमेंट की बात करें तो यहाँ पर भी हमें दो चेन मिल जाती है। इसको अगर एक्सेस करते हो इसके अंदर आप लोग बहुत सारी चीजें डायरेक्टली डाल सकते हो। कुछ भी आप लोग को डालना है, यहाँ पे कॉपी वगैरह या फिर आपको सामान वगैरह डालना है, क्लोथ्स वगैरह डालना है, ये कंपार्टमेंट आप डायरेक्टली एक्सेस कर सकते हो। और यहाँ पे जो फ्रंट कंपार्टमेंट था इससे भी आप लोग ये कंपार्टमेंट डायरेक्टली एक्सेस कर सकते हो। बट ये काम में क्या आता है, देखो यार यहाँ पे कभी कभार अगर आप लोग को कुछ नीचे वाला सामान निकालना है तो, तो आप सारे चीज़ों को निकाल के उसके बाद नीचे का सामान निकालते हो, तो ये जो है ना इजी बना देता है। यहाँ पर जो है ना ये कंपार्टमेंट है, यहाँ से इसको डायरेक्टली आप एक्सेस करके आपका जो सामान चाहिए वो आप डायरेक्टली यहाँ से निकाल सकते हो। तो आपको ऊपर का सेक्शन जो है एक्सेस करने की कोई ज़रूरत नहीं। तो ये फीचर मुझे अच्छा लगा जो कि आपको इमरजेंसी के टाइम में आपको बहुत ज़्यादा काम आएगा। उसके बाद अगर आप लोग जर्नी वगैरह करते हो, क्राउडेड प्लेस में जाते हो ना, तो यहाँ पे एक काम करना कि यहाँ पे दो जिपर्स जो है इसको ऊपर साइड में रख देना एंड देन यहाँ पर जो लॉक का सिस्टम है ना जिपर्स को डालने के लिए अंदर के साइड में आप लोग यहाँ पे जिपर्स को ईजीली अंदर के साइड में घुसा सकते हो। इस साइड में भी सिमिलर आप लोग डाल देना एंड देन आप रोल टॉप को बंद कर दीजिए। इससे क्या होगा, ये जो फ्रंट कंपार्टमेंट है ये कंप्लीटली सिक्योर बन गया। यहाँ पे चेन ही नहीं है तो वो खोल नहीं पाएगा, क्योंकि अगर चेन को एक्सेस करना है आपको नीचे के साइड से इसको एक्सेस करना होगा, वो इम्पॉसिबल है, कोई आपको इस तरीके से तो एक्सेस नहीं कर सकता आपके बैकपैक को। इस सिक्योरिटी के मामले में भी अच्छा खासा एक फीचर है। उसके बाद साइड में और एक आप लोगों को चेन का कंपार्टमेंट मिलता है। इसको अगर आप लोग खोलते हो ना तो ये एक एडिशनल कंपार्टमेंट है जिसके अंदर आप लोग को एक फिर से जो है यहाँ पे नेट पाउच एक मिलता है विद जिपर्स, ताकि आप यहाँ पे छोटे मोटे सामान रख सकते हो। और यहाँ पे आपको एक एडिशनल तहखाना मिलता है, मतलब एक कंपार्टमेंट मिलता है। यहाँ पे आपको ऐसा कुछ जो है रिमूवेबल हार्ड शेल क्यूब मिल जाती है, जिसकी मदद से आप लोग इसके अंदर जो है आपकी कैमरास को डायरेक्टली यहाँ पे रख सकते हो। अगर आप कैमरा लवर हो तो आप इसके अंदर कैमरा रखो, या फिर आप इस क्यूब शेल को आप खुद जो एडजस्ट कर सकते हो। यहाँ पे आपको जो है एक पाउच मिलता है, इसका जो हाइट आप लोग एडजस्ट कर सकते हो, कितना लंबा आप लोग को डिवाइस रखना है, लंबा लेंस है आपके पास, तो उस तरीके से आप खुद एडजस्ट करके आप खुद रख पाओगे। अगर कैमरा नहीं है तो इसको आप लोग अलग कुछ सामान लेने के लिए भी यूज कर सकते हो। और यहाँ पे अंदर जो है ना एक आप लोग को पैकेट मिल जाता है, इसके अंदर आप लोग शूज वगैरह भी डाल के ले जा सकते हो। अगर जर्नी में अगर आप लोग को शू कैरी करना है तो एक शू आप यहाँ पे डायरेक्टली डाल के आप आसानी से कैरी कर सकते हो। ये बहुत ज़्यादा हैंडी होगा। अगर आप कैमरा यूज करते हो तो डायरेक्टली आप यहाँ पे कैमरा डालो और इसको आप लोग डायरेक्टली इंसर्ट कर देना है और यहाँ से आप लोग कैमरा या फिर लेंसेज को एक्सेस करना है कर पाओगे। तो एक कैमरा बॉक्स बहुत ज़्यादा हैंडी चीज़ है और यूनिक चीज़ है, तो सब कुछ ये कवर कर लेता है from laptop to desktop, camera, गियर्स या फिर आपको एसेसरीज लेना है, किताबें लेना है, या फिर आपको जो है ना कुछ भी छोटे मोटे चीज़ें आप लोग को इसके अंदर कैरी करना है, सब कुछ कैरी कर सकते हो। तो अभी बात करते हैं मेन कंपार्टमेंट जो कि यहाँ पे लैपटॉप की कंपार्टमेंट है, उसको देख लेते हैं। तो लैपटॉप का कंपार्टमेंट जो है कंप्लीटली सेपरेट है, जो कि बहुत ज्यादा सिक्योर एनवायरनमेंट इसको बना देता है। अगर मैं बैक साइड की कंपार्टमेंट की बात करूँ तो अलग से आप लोग को सेपरेट एक चेंबर मिल जाता है बैक साइड में, जो कि इसको और ज्यादा सिक्योर बना देता है। और पैडिंग की बात करें तो पैडिंग बहुत ज्यादा तगड़ी यहाँ पे दी गई है, लैपटॉप को हार्म नहीं होगा। अगर ये हाथ से गिर भी जाता है ना तो यहाँ पे पैडिंग के कारण आपका लैपटॉप जो है बहुत ज्यादा सेफ रहेगा। तो ये चीज था। अगर मैं बात करूँ ऊपर के साइड की कुशनिंग की, तो यहाँ पर भी आप लोगों को कुशनिंग मिलती है, नीचे के साइड में भी कुशनिंग मिलती है। और तो अगर लैपटॉप वगैरह कैरी करते हो थोड़ा भारी हो जाता है ना, तो पीछे का जो मेमोरी फोम है इससे आपको जो है तकलीफ बिल्कुल नहीं होने वाला और लैपटॉप भी बहुत ज़्यादा सेफ रहने वाला है। तो यहाँ पे एक लैपटॉप, एक आप लोग जो है ना आईपैड फुल साइज आप यहाँ पे डाल सकते हो। बट मैंने यहाँ पे जो है ना एक गेमिंग लैपटॉप डाला था 15.6 इंच वाली, तो वो जो है थोड़ा मोटा है इसलिए यहाँ पे दिक्कत दे रहा था। अगर थोड़ा पतला लैपटॉप होता है या फिर नॉर्मल गेमिंग लैपटॉप होता है तो आप आसानी से यहाँ पे कैरी कर सकते हो 15.6 इंच तक, उसके ऊपर यहाँ पे एडजस्ट नहीं होगा। तो ये चीज़ ध्यान रखना, मैंने खुद यहाँ पे टेस्ट किया है। और अगर आप लोग लाइट वेट लैपटॉप यूज़ करते हो या फिर एवरीडे यूज़ के लिए 15.6 इंच की स्लिम लैपटॉप, तो उसमें तो कोई भी दिक्कत नहीं आएगी, आप आसानी से यूज़ कर पाओगे। अगर मैं बात करूँ कंपार्टमेंट की और फीचर्स की, तो ऊपर साइड में फिर से आप लोग को बड़े साइज का यहाँ पर जो है नेट पाउच मिल जाता है अलॉन्ग विद जिपर्स, जहाँ पे आप लोग एसेसरीज कुछ भी आपको पेन ड्राइव लेना है या फिर हार्ड ड्राइव यहाँ पे रखना है, कुछ भी रखना है, आप आसानी से यहाँ पे रख के इसको कैरी कर सकते हो। तो ये कंपार्टमेंट कुछ ऐसा है और इसको एक्सेस करने के लिए एक ही चेन है, बैक साइड से ही आप एक्सेस कर सकते हो, जो कि नामुमकिन बना देता है। कोई भी आगे बैक साइड से आपका जो है ये चीज़ एक्सेस नहीं कर सकता, क्योंकि ये पीठ के साथ बिल्कुल चिपका रहता है। तो ये फीचर भी मुझे अच्छा लगा। तो कंपार्टमेंट यहाँ पे खत्म बिल्कुल नहीं हो रहा है। तो यहाँ पर जो बैक साइड है, बैक साइड के नीचे आप लोग को एक एडिशनल जो हिडन कंपार्टमेंट मिलेगा, जिसके अंदर आप चाहे तो यहाँ पे पासपोर्ट वगैरह कैरी कर रहे हो या फिर इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स वगैरह आप यहाँ पे रख के डायरेक्टली इसको कैरी कर सकते हो। एंड एडिशनली यहाँ पे बात करें और पाउच की, तो यहाँ पे स्ट्रैप के अंदर आपको नीचे के साइड में एक छोटा सा पाउच मिलता है, जहां पे आप लोग आपकी जो मेट्रो कार्ड वगैरह, अगर आप लोग मेट्रो में कैरी करते हो तो मेट्रो कार्ड वगैरह ले सकते हो, एटीएम कार्ड वगैरह ले सकते हो, कुछ भी अगर आप लोग को यहाँ पे कैश वगैरह रखना है तो वो जो है इस पाउच की मदद से आप लोग यहाँ पे डाल सकते हो, जो कि आपको एक्सेस करने में ईजी होगा, क्योंकि भीड़ के टाइम में जो है ना आपको यहाँ से एक्सेस करने में ज़्यादा आसानी होगी। अलॉन्ग विद that यहाँ पे जो है carrypro की ब्रांडिंग के साथ एक जो है यहाँ पे हुक दिया गया है, जिसकी मदद से आप यहाँ पे सनग्लास या फिर आई ग्लास कुछ भी रखना है आप यहाँ पे रख के इसको कैरी कर सकते हो वाइल you are travelling या फिर जर्नी में हो तो आप यहाँ पे इसको टांग सकते हो। उसके बाद और एक चीज़ है, यहाँ पे पीछे के साइड में एक आप लोग को स्ट्रैप भी मिल जाता है, जिसकी मदद से आप जो है कभी कभार ट्रैवल करते हो तो आप आपकी जो लगेज के ऊपर इसको आसानी से टांग के इसको डायरेक्टली कैरी कर पाओगे। तो ये भी चीज़ आप लोग को मिल जाएगी। तो इस बैकपैक के अंदर जो है कंपार्टमेंट्स की कमी नहीं है, यहाँ पे और एक कंपार्टमेंट आप लोग को मिल जाएगी, जो कि यहाँ पे आसानी से एक लीटर की बोतल तक आप आसानी से कैरी कर पाओगे। यहाँ पे छोटा बोतल है मेरे पास, ये डायरेक्टली आप लोग कैरी करो, आसानी से वाटर बोतल का एक पैकेज भी आउटसाइड में आपको मिल जाएगा। जैसे कि आप ट्रैवल वगैरह करते हो, आपको यहाँ पे ट्राईपॉड वगैरह कैरी करना, तो इस साइड में आप लोग को और एक स्ट्रैप मिलता है जहाँ पे आप लोग डायरेक्टली जो है आपके ट्राईपॉड को यहाँ पे लगाओ और ये डायरेक्टली जो है आप आसानी से इसको कैरी भी कर पाओगे। तो ये भी फीचर आप लोग को इसके साथ मिलता है। तो यहाँ पे बैग के तो सारे फीचर्स मैंने आप लोगों के साथ शेयर कर दिए, तो फीचर रिच तो ये है, बट यहाँ पे कंफर्ट कैसा है, इसका डिजाइन कैसा है, तो देखो यार यहाँ पे अर्गोनॉमिक डिजाइन के साथ ये मिल जाता है। और यहाँ पर जो बैकपैक का स्ट्रैप है और पीछे का जो बैक पैनल है ये बिल्कुल ही ब्रीदेबल मटेरियल से बनाया गया है। और यहाँ पे जो कुशनिंग है ये स्पॉन्ज पैडिंग के साथ दिया गया है, तो आपको जो है बहुत ज्यादा रिलीफ मिलेगा जब भी आप लोग इसको कैरी करोगे। और हैवियर ऑब्जेक्ट्स अगर कैरी करते हो, लैपटॉप, किताबें, तो भारी हो जाता है, राइट। तो आपको जो उतना स्ट्रेस महसूस नहीं होगा क्योंकि यहाँ पर जो सारा लोड है इस स्पॉन्ज के कारण आपको फील बहुत ज्यादा कम होने वाला है। तो ये चीज बहुत ज्यादा सही था। तो यहाँ पे ब्रीदेबल मटेरियल आप लोग को मिलता है, तो समर टाइम में अगर यूज करते हो ना तो पसीने अगर आते हैं तो एयर फ्लो बना रहेगा, तो आपको उतना ज्यादा ओवर गर्मी नहीं लगने वाला। ऑब्वियसली गर्म में गर्मी तो लगेगा, बट ओवर आप लोग को हीट नहीं करने वाला। तो ये जो ना फीचर रिच प्रोडक्ट है, तो यहाँ पे ज्यादा मुझे कुछ बुराई यहाँ पे नहीं लगी कि मैं नोट आउट करूँ। मुझे ओवरऑल ये जो है ना बैकपैक बहुत ज़्यादा सही लगा, बिल्ड क्वालिटी सही है, फीचर रिच है। चाहे आप लोग यहाँ पे रोल टॉप यूज करो या फिर वर्क कंपार्टमेंट यूज करना है वो सिर्फ यूज करो, या फिर आपको कुछ भी कैरी करना है यहाँ पे लैपटॉप, एसेसरीज कुछ भी, तो आप आसानी से कैरी कर पाओगे। और लोड कैपेसिटी भी अच्छी है। तो यहाँ पे जो मटेरियल यूज किया गया ये थाउजेंड डी फैब्रिक कोटिंग के साथ आता है, जिसका मतलब यहाँ पे अगर छींटे वीटे गिरते हैं पानी के या फिर हल्का फुल्का यहाँ पे जो है ना बारिश हो रहा है तो वहां पे ये भीगेगा नहीं। बट भीगने का चांस कब है, यहाँ पे जो जिपर्स का लाइन है ना उसके अंदर से पानी अंदर जा सकता है। उसके लिए यहाँ पे जो है आपको रेन कवर मिल जाता है, जो आप लोग इस तरीके से यहाँ पे पुट अप कर सकते हो और उसको आसानी से ड्यूरिंग जो है रेनी टाइम यूज करना आपको जो है दिक्कत नहीं आएगा, आपका सारा सामान यहाँ पे सेफ रहने वाला है। तो ये भी फीचर आपको यहाँ पे मिल जाता है। अगर आप लोग एक प्रीमियम बैकपैक ढूंढ रहे थे तो ये आप लोग एक बार जरूर चेकआउट करना। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा और एडिशनल आप लोग को डिस्काउंट का भी एक लिंक मिलेगा, जो कि अगर आप लोग carrypro की खुद की ऑफिशियल वेबसाइट से बाय करते हो तो वहां पे आपको एडिशनल डिस्काउंट मिल जाएगी। तो आप एक बार जरूर चेकआउट करना डिस्क्रिप्शन, वहां पे सारी इंफॉर्मेशन आप लोग को दी गई है। तो ये जो बैकपैक है ये मेरी पर्सनल फेवरेट अभी बन गई है, तो इसको और यूज करूंगा और बाद में कुछ भी क्वेश्चन है, क्वेरी आप नीचे कमेंट सेक्शन में पूछना, मैं उसका आंसर आपको दे दूंगा। तो वीडियो यहाँ पे खत्म नहीं होता, यहाँ पे और एक प्रोडक्ट है फ्रॉम carrypro जो कि फिर से यहाँ पे एक टेक ऑर्गेनाइजर है। अगर आप लोग को टेक ऑर्गेनाइज्ड वे में रखना है तो ये बहुत ज्यादा सही है। यहाँ पे एक हार्ड शेल केस आप लोग को मिलती है, बहुत ही अच्छी स्पेस मिलती है और यहाँ पे जो है ना प्रोडक्ट की क्वालिटी मुझे बहुत ज्यादा सही लगी। तो चलिए प्रोडक्ट देखते हैं। तो ये जो है टेक ऑर्गेनाइजर आपको आसानी से उनके वेबसाइट में मिल जाएगा, 1500 के आसपास की प्राइसिंग होगी। तो फ्रंट में यहाँ पे carrypro की ब्रांडिंग है, ऊपर का जो शेल है ये हार्ड शेल है, तो ये जो है ना बिल्कुल ही खराब नहीं होगा। अगर अंदर में कुछ भी चीज़ अगर रखते हो हार्ड ड्राइव वगैरह तो ये डायरेक्टली टूटेगा नहीं। और यहाँ पे एक आप लोग को जो है ना होल्डर भी मिल जाता है ताकि आप इसको होल्ड कर पाओ। और यहाँ पे जो जिपर्स की क्वालिटी है ये भी मुझे बहुत ज़्यादा सही लगा। यहाँ पे अलग अलग कलर कॉम्बिनेशन में आप लोग को मिलेगा, ब्लैक में मिलेगा, ग्रे में मिलेगा, ऑरेंज और ब्लैक के अंदर मिलेगा। आप जाके वेबसाइट के अंदर चेकआउट कर सकते हो। तो अभी अगर इसको ओपन करते हो तो ओपन करने के साथ साथ हमें यहाँ पे लेफ्ट साइड के अंदर देखने को मिलती है फर्स्ट एक जिपर के साथ एक नेट पाउच, जिसके अंदर आप लोग सामान रख सकते हो। जैसे कि मैंने यहाँ पे हार्ड ड्राइव दोनों रखी है तो ये आसानी से फिट हो जाता है। साइड में आप लोग को तीन जो है अलग अलग जो इलास्टिक स्ट्रैप मिलती है और गैप भी मिलता है, जहाँ पे आप लोग छोटे मोटे सामान आप आसानी से यहाँ पे कैरी करना है कर पाओगे। और फिर से उसके नीचे आप लोग को तीन ओपन जो है नेट पॉकेट मिल जाती है, जहाँ पे आप लोग छोटे मोटे चीजें जैसे पेन ड्राइव हो गई या फिर आप लोग कार्ड रीडर वगैरह रखना है वो रख सकते हो। तो बीच में एक सेक्शन मिलता है जहाँ पे फ्रंट साइड में आप लोग को दो नेट पॉकेट्स मिल जाती है, जहाँ पे आप चाहे तो यहाँ पे वायरलेस माउस या फिर आपको चार्जर की अडाप्टर होगी, वो सारी चीजें आप यहाँ पे रख सकते हो, आपकी मर्जी। पीछे के साइड की बात करें जहाँ पे आप लोग को एक एडिशनल जिप कंपार्टमेंट मिल जाती है, जिसकी मदद से आप यहाँ पे कुछ भी सामान रखना चाहते हो तो रख सकते हो, जो कि आप जानते हो कि वो गुम हो सकता है, तो आपको यहाँ पे एडिशनल एक जिपर मिलता है जो कि आप डायरेक्टली उसको सिक्योरली रख सकते हो। उसके बाद नीचे के साइड में आप लोग को यहाँ पे फिर से एक कंपार्टमेंट मिल जाएगा, जहाँ पे आप लोग को फिर से नेट पॉकेट दो अलग अलग साइजेस की मिलेगी और यहाँ पे एक सिक्योर नेट पॉकेट के साथ आप लोग को एक जिपर का भी फीचर मिलता है, जहाँ पे आप लोग कुछ छोटे मोटे वायर्स हो गई, कुछ भी कॉइन वगैरह रखना है, वो सारी चीज़ आप यहाँ पे रख सकते हो। और एडिशनल आप लोग को यहाँ पे तीन छोटे कंपार्टमेंट्स दिए गए, जहाँ पे आप लोग छोटे कुछ सामान अगर आपको रखना है, पेन ड्राइव वगैरह एडिशनल है आपके पास, तो यहाँ पे और भी आप लोग यहाँ पे घुसेड़ सकते हो, मेमोरी कार्ड वगैरह सारी चीज़ें आप रख सकते हो। तो ओवरऑल कहूँ ये जो है ना सारी चीज़ें मेरी एक जर्नी के लिए पूरा कैरी कर सकता है। यहाँ पे मुझे टी डब्ल्यू एस कैरी करना है, केबल कैरी करना है, हार्ड ड्राइव कैरी करना है, चार्जर या फिर माउस चाहिए या फिर हार्ड ड्राइव चाहिए, पेन ड्राइव चाहिए, सब कुछ मैं एक टेक किट एसेसरीज के अंदर डाल सकता हूँ। तो आप कहीं पर भी अगर एसेसरीज वगैरह रखते हो ना तो आप बार बार ढूंढते रहते हो, तो आपको जो है ना एक पर्टिकुलर प्लेस मिल जाएगा जहाँ पे ऑर्गेनाइज वे में सारी चीजें हैं, अलॉन्ग विद द सिक्योर भी है, तो आपको बहुत ज्यादा सेफ फील भी होने वाला है। तो अगर स्पेंड करना है तो इस पे आप स्पेंड कर सकते हो, बहुत ही सही प्रोडक्ट लगा। दोनों प्रोडक्ट का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, वहां से जाके आप लोग चेकआउट कर देना। और जो एडिशनल ऑफर जो है वो भी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, वहां से जाके आप लोग और डिटेल्स में पढ़ सकते हो। तो I hope ये वीडियो आपको पसंद आया, पसंद आया तो लाइक कमेंट सब्सक्राइब शेयर करना। मिलते हैं किसी अगले इंटरेस्टिंग और अमेजिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए stay alert, stay safe and bye bye.